फ्रेंड्स नमस्कार, welcome back to Student Saviour YouTube channel. Friends, today we are going to introduce you with some aspirants who already study for UPSC, and friends, they are living here in a room and struggling there for UPSC. And चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए इन अभी इनके रूम का टूर करा देते हैं, कैसी परिस्थितियों में इनको यहाँ पर रहना पड़ता है और कैसे ये टाइम को, अपने शेड्यूल को और कैसा यहाँ पर एनवायरनमेंट है, इन इनसे जानेंगे, डिटेल में बातचीत करेंगे। अभी मैं आपको रूम टूर करा देता हूँ। इनके रूम में देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पर सिंगल बेड लगा हुआ है। फ्रेंड्स, टू एस्पायरेंट्स इस रूम में रहते हैं। रूम काफ़ी स्पेशियस है और अभी रेंट भी जानेंगे, सर से डायरेक्टली बात करेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं दो एस्पायरेंट एक रूम में रहते हैं, अभी एक ही बेड अवेलेबल है। और यहाँ पर चटाई पे भी सो सकते हैं, खाना नीचे बैठ के खा सकते हैं। और आप देख सकते हैं रूम बहुत ही स्पेशियस है। यहाँ पर सर ने, जो कि एक स्पिरिचुअल माइंड सेट के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है, सर ने यहाँ पर माँ सरस्वती, भगवान हनुमान जी और भगवान विष्णु जी की फ़ोटो लगाई हुई है। और आप देख सकते हैं स्वामी विवेकानंद जी की फ़ोटो है। और यहाँ पर अब्दुल कलाम आज़ाद जी, जो कि अगर आप एस्पायरेंट हैं, अब्दुल कलाम आज़ाद जी के स्ट्रगल लाइफ को नहीं जानते तो शायद आप कुछ नहीं जानते, इनका होना बहुत ज़रूरी है। और आप देख सकते हैं इस रूम में यहाँ पर चेयर टेबल दिया है और सर ने यहाँ पर अपनी बुक्स रखने के लिए वुडन रैक रखा हुआ है, ठीक है, ये है। और यहाँ पर सर खुद खाना बनाते हैं, खुद रहते हैं और बाकी इनसे ही जानते हैं इनकी स्ट्रगलिंग लाइफ कैसी है, कैसे ये शेड्यूल को मैनेज करते हैं। चलिए बात करते हैं सर से।
नमस्कार,
सर आपका नाम क्या है?
मेरा नाम कृष्णा यादव है। मैं मध्य प्रदेश के शहडोल डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ।
यहाँ पर किस चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हैं अभी?
मैं यहाँ यूपीएससी की तैयारी कर रहा हूँ।
आ, कितना टाइम हो चुका है सर आपको यूपीएससी की प्रिपरेशन करते हुए?
लगभग डेढ़ वर्ष हो गए हैं। कोविड नाइन्टीन के कारण मैं घर चला गया था। आफ्टर दैट जब क्लास स्टार्ट हुई उस समय से फिर मैं यहाँ अध्ययनरत हूँ।
अभी आपने यहाँ पर कौन सा इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया हुआ है सर?
मैं यहाँ दृष्टि आईएएस इंस्टीट्यूट को ज्वाइन किया हूँ और यहाँ के फैकल्टीज़ काफ़ी अच्छे हैं।
गोपालपुर में आपने रूम कैसे खोजा सर?
सर, मैं जब शुरू में आया था तो मेरे को रूम के बारे में पता नहीं था। मैं अपने दोस्त के यहाँ रुका था, फिर मैंने पीजी लिया था। तो पीजी में क्या है कि मैं दो तीन महीने रहा, वहाँ का खाने का क्वालिटी मेरे को पसंद नहीं आया। मतलब खाना तो मिलता था, फ़ूड मिलते थे, सुबह चपाती वगैरह और चाय वगैरह मिल जाती थी, लेकिन खाने का क्वालिटी, खाना पचता नहीं था, खाने का टेस्ट सही नहीं था और बड़ा कंजेस्टेड एरिया हो जाता है। पीजी में जब आप रहते हो दो तीन बच्चे साथ मिल करके, आप ऐसे अंगड़ाई भी लेते हो तो सारे सामान गिर जाते हैं, तो व्यवस्थित नहीं हो पाता। रूम में क्या है कि आप व्यवस्थित रहते हो, अच्छा स्पेस मिलता है, तो इस कारण से आप, आपको पढ़ाई में सहूलियत मिलती है। और यहाँ मेरा किचन भी है, चूँकि मैं बाज़ार लगते हैं नीचे होटल वगैरह है, तो मैं सब्ज़ी ले आता हूँ, उसको बना लेता हूँ, खा लेता हूँ, अपना स्वयं का प्रबंधन कर लेता हूँ। मुझे अच्छा लगता है कि मैं अपना स्वयं का काम स्वयं से ही करता हूँ। और
और सर यहाँ पर जैसे दो लोग रहते हैं तो खाने का कैसे एक टाइम वो बनाता है या फिर कैसे करते हैं आप?
सर दो लोगों में थोड़ा सहूलियत हो जाती है, जैसे आ, या तो साथ मिल के बना लिए या फिर एक टाइम आपका कोई पार्टनर बना लिया और एक टाइम हम बना लिए, तो इससे सहूलियत मिल जाती है। और क्या है कि रूम का किराया भी कम हो जाता है। जैसे इस रूम का किराया है बत्तीस सौ रुपये और बिजली पानी को मिला करके पैंतीस सौ हो जाते हैं। तो इस कारण से एक एक व्यक्ति का थोड़ा कम हो जाता है दो लोगों में। और रूम भी ठीक ठाक हैं, पानी वगैरह में कोई वो नहीं है, स्पेस भी काफ़ी अच्छा है, नीचे मार्केट है, होटल्स वगैरह हैं, मार्केट लगती हैं, सामानें भी वगैरह मिलती हैं, सस्ते मिलते हैं। तो इस प्रकार आप अपने आप को मैनेजमेंट कर सकते हो और एक सस्ते दामों में और रह करके यूपीएससी की तैयारी कर सकते हो। और यहाँ से मुखर्जी नगर और दृष्टि कोचिंग मात्र डेढ़ किलोमीटर दूर है, इससे ज़्यादा नहीं, इससे आपको ज़्यादा दिक्कत भी सामना न करना पड़ेगा। और इस, इसके अलावा आपकी एक अलग चॉइस हो हो सकती है, चूँकि आप अगर खाना बनाना पसंद नहीं करते या आपको बनाना नहीं आता तो आप पीजी ले सकते हैं। और चूँकि इस समय बच्चे आ रहे हैं तो रूम के दाम काफ़ी इंक्रीज़ हो रहे हैं, नेहरू विहार में लगभग रूम के दाम बढ़ गए हैं, इसलिए आप जल्दी से जल्दी आएंगे तो यहाँ अच्छा रूम और कम बजट में अच्छी चीज़ें पा सकते हैं।
तो thank you very much sir for your valuable time और जो आपने डायरेक्ट किया है, जो समझाया है, उसे हमें भी बहुत कुछ सीखने को मिला है। Thank you very much sir.
धन्यवाद और आप आइए और तैयारी करते रहिए। Best of luck.